नमस्ते।
नमस्ते doctor Satyanarayan sir ji।
Good morning doctor साहब।
नमस्ते सर।
भाग्य नाम की कोई चीज़ है?
डॉक्टर सत्यनारायण देखिए, भाग्य क्या है, मनुष्य के सोच पर आधारित होता है। जो मनुष्य सोचता है उसी से उसका जीवन चलता है। तो अगर भाग्य बनाना हो, लक्ष्य पाना हो, महान बनना हो, तो सबसे पहले आपको महान सोचना पड़ेगा। आपके जीवन में जैसे सोच होंगे, वैसे जैसे विचार होंगे, वैसे आपके संस्कार होंगे, वैसे आपके कर्तव्य करने की प्रवृत्ति आएगी और उस तरह से आप अपने आप को निखार सकते हैं। देख कर बाधा विविध बहु विघ्न घबराते नहीं, रह भरोसे भाग्य के दुख भोग पछताते नहीं। भाग्य क्या है? कुछ भी नहीं है। जैसा आप सोचोगे ना, उसी तरह से आपका रिजल्ट आ जाएगा, परिणाम आएगा। और अच्छा सोचोगे तो अच्छा हो आ जाएगा, तो उस वो वही भाग्य है आपका। भाग्य का निर्माता आप ही हो। आपका सही सोच, गलत सोच करोगे तो गलत हो जाओगे, सही सोचोगे तो सच्चे हो जाओगे। उदाहरण के लिए हमारे एक डॉक्टर सत्यनारायण का दोस्त देखिए, उन्हें सोचा था कि उनके परिवार में जितने भी लोग हैं सभी डॉक्टर हो। अभी बाकी बाहर वाले क्या सोचते हैं, अरे कितना किस्मत वाला था, एक डॉक्टर था, बहुत ही धनवान था, अब पाँच पाँच डॉक्टर इसके ख़ानदान में है, ये तो करोड़पति हो गया। लेकिन उसको ये मालूम नहीं है, ये भाग्य नहीं है, उसके ऐसे सोच हैं, वैसे ऐसे विचार हैं, वैसे उसका कठिन परिश्रम है, उसका बहुत ही मुश्किल से इस जगह पर आया है। भाग्य को उसने बना दिया है, अपने भाग्य की रचना खुद किया है अपने विचारों से, कठिनाइयों का सामना किया है, मुसीबतों का सामना किया है। जब बच्चे पढ़ रहे थे तो पैसे नहीं थे, ज़मीन बेचा है, जायदाद बेचा है, अपने दुनिया में सारी कुर्बानियाँ दी है, सब छोड़ छाड़ के पढ़ाई में लगा है बच्चे, तो आज इतने बड़े हो गए और लोग बोले अरे बड़ा भाग्यशाली है, बड़ा करोड़पति है, बड़ा काबिल है। अरे सब किया हुआ है उसका, उसने इसकी रचना की है अपने सोच से, अपने समझदारी से, अपने कठोर परिश्रम से। इसीलिए कहा गया है हर व्यक्ति अपने भाग्य का निर्माता होता है और उसकी परिस्थिति इतने प्रगतिशील है, इतना धनवान है, इतना उत्तम है, तो ये सारे विचार ऐसे थे, इसीलिए वैसा हो गया। और दूसरी दिशा में देखोगे, जो लोग निकम्मा है वो, जो लोग भाग्य भरोसे जीता हो, कठोर परिश्रम नहीं करता, उसके रास्ते अलग अलग हैं, तो गलत रास्ते जाते हैं। वो दरिद्र हैं, वो भिखारी हैं, उनका काम है लड़ाई झगड़ा करना, दिन रात दूसरों के लिए मुसीबत बनना, उस सोच का ही असर है। तो एक दुर्भाग्यशाली है जो दिन रात लड़ाई झगड़ा करता है, एक भाग्यशाली है जो दिन रात लोगों की चिकित्सा करके उसके जीवन में मरने से, मृत्यु के काल के मुंह से ही निकाल के लाता है। तो ये भाग्य कहाँ है? उसके सोच का फल है ना। इसीलिए मैथिली शरण गुप्त ने लिखा था एक कविता, नर हो न निराश करो मन को, कुछ काम करो कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो, यह जन्म हुआ किस अर्थ कहो, समझो जिसमें व्यर्थ न हो, कुछ तो उपयुक्त करो तन को।
करके BHYA,BIDHIVAD न खेद करो। बोलिए, करके BHYA,BIDHIVAD न खेद करो, करके BHYA,BIDHIVAD न खेद करो, निज लक्ष्य निरंतर भेद करो।
करके भी बाद में के करके।
करके BHYA,BIDHIVAD न खेद करो, निज लक्ष्य निरंतर भेद करो। बनता बस उद्यम ही विधि है, मिलती जिसे सुखी निधि है। समझो घृणित निष्क्रिय जीवन को, नर हो निराश करो मन। इसका सारांश है, मतलब यह है कि भाग्य भरोसे मत बैठो। भाग्य कुछ भी नहीं है, बाहरी शक्ति कुछ भी नहीं है, पूरी शक्ति तुम में है। तेरा साई तुझ में, जो पहुँपन में वास, कस्तूरी जो मृग में, फिर भी सूंघे घास। हर व्यक्ति में वो महान शक्ति है जो छुपी हुई है, उसको जगाओ। जिस तरह कि हिरन मृगा के नाभि में कस्तूरी होता है, जिससे कि सबसे सुगंधित इत्र बनता है, हर मनुष्य में वही इत्र की तरह महानता छुपी हुई है। अपने आप में खोजो। मोह को कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में, ना मंदिर में, ना मस्जिद में, ना काबे कैलाश में, ना मैं जप में, ना तपत में, ना मैं व्रत उपास में, ना तीर्थ में, ना मूर्त में, मैं तो हूँ विश्वास में। जिन खोजा तिन पाइयाँ गहरे पानी पैठ, जिन खोजा तिन पाइयाँ गहरे पानी पैठ, जो भौरा डूबन रहा रहा किनारे बैठ। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, कहे कबीर गुरु पाइए मन ही के पर। जो जिंदा है तो जिंदगी की जीत में यकीन कर, अगर कहीं है स्वर्ग तो उतार ला जमीन पर। हजार वेश धर के आई मौत तेरे द्वार पर, मगर तुझे न छल सरी चली गई वो हार कर। तो डॉक्टर सत्यनारायण सर जी, मनुष्य अपने भाग्य का स्वयं विधाता है। जो सोचता है वैसे संस्कार बनते हैं, वैसे कर्म करते हैं, वैसे परिस्थितियाँ बन जाती है। आप परिस्थिति डायरेक्टली नहीं बना सकते, इनडायरेक्टली बनता है, लेकिन उसका बुनियाद क्या होता है? आपका सही सोच। लेकिन कोई आदमी गलत सोच करता है तो उसकी परिस्थिति भी प्रतिकूल होती है। तो धन्यवाद करता हूँ आपके इस सवाल के लिए। धन्यवाद।
Thank you, thank you doctor.